आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि शरन का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है और साथ में हम कुछ उधारन वाक्यों से भी से और अच्छा से समझेंगे तो सबसे पहले शरण का अर्थ समझते हैं शरण का अर्थ होता है आश्रे, सुरक्षा, साहारा या जो आश्रे या सुरक्षा प्रदान करता है यानि कि मानले जी भूतिज आप कहीं जंगल में घूमने गए हैं और भूतिज बारिश हो जाती है तो आप किसी पेड़ की जो है शरण लेते हैं या किसी गुफा में रुक जाते हैं थोड़ी दिर के लिए तो उसको शरण लेना कहते है यानि कि जहां हमें आश्रे मिलता है, सुरक्षा मिलती है तो शरण का विलोम शब्द यानि कि विपरित आर्थक शब्द होता है निराश्रे यानि कि जब कोई आश्रे न हो यानि कि किसी चीज़ से बचने के लिए कोई सुरक्षा न हो यानि कि बे साहरा निराश्रे तिया जिसके पास कोई आश्रे या साहरा न हो तो आईए अब हम शरन और निराशरे को कुछ उधारन वाक्यों से समझें जैसे कि आप यह कह सकते हैं कि शरन प्राप्त करने के बाद उसे राहत और सुरक्षा का अनुभव हुआ यह फिर आप कह सकते हैं निराशरे स्थिती में रहने के कारण उसे लगातार असुरक्षा और कठनाईयों का सामना करना पड़ा अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतो बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे तो ऐसी ही वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें